साथियों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि हमारी जो cycle होती है उसके पहिए में और इस बाटम ब्रैकेट में नॉर्मल छर्रा लगा हुआ होता है, लेकिन अगर इसमें सील्ड bearing लगा दिया जाए तो इसकी स्पीड काफ़ी बढ़ जाती है। जैसा कि मैं इस हब में लगा दिया हूँ। इस हब में लगाने के बाद स्पीड जो है काफ़ी बढ़ गई है, मुझे काफ़ी आराम मिल रहा है चलाने में। तो आज बहुत ढूंढने के बाद मुझे ये बियरिंग वाला बाटम ब्रैकेट मिला है, जिसको मैं अभी खोल के दिखा रहा हूँ। सब कुछ बताऊँगा ये मुझे कितने मिला और इसमें किस साइज़ का bearing लगा हुआ है। नमस्कार साथियों, मैं हूं Vijay Prakash Gupta और आप इस समय देख रहे हैं मेरे YouTube channel VIJAY TECH IDEAS को। आज की इस वीडियो में बताऊंगा ये bearing वाला बाटम ब्रैकेट मुझे कितने में मिला और इसको लगाने से हमारी cycle में स्पीड जो है वो बढ़ेगी या उतना ही रहेगा। तो मैं सब कुछ बताऊंगा इस वीडियो में, आप बने रहिए।
ये है मेगा ब्रॉडकास्टिंग यूट्यूब नेटवर्क और आप देख रहे हैं VIJAY TECH IDEAS channel, totally latest and different video.
क्यों इस बाटम ब्रैकेट को मैंने ऑफलाइन स्टोर से परचेज किया हुआ है, जिसकी पैकिंग कुछ इस तरह से हमको मिलती है, ये देख लीजिए। और इस पैकिंग पे इस पे अनिश लिखा हुआ है और बाइसिकल कंपोनेंट्स लिखा हुआ है। बस इसके सिवा इस पैकिंग में कुछ नहीं लिखा हुआ है। और यहाँ पर मार्कर पेन से तीन सौ पचास रुपये लिखा गया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। अब मैं इसे फटाफट खोल ले रहा हूँ। ये देख लीजिए, ये पैकेट जो है खुल चुका है और ये रहा हमारा सील्ड bearing वाला बाटम ब्रैकेट, जिसकी साइज़ जो है एक सौ बयालीस एम एम लिखी गई है यहाँ पर, sixty eight M M left right, और इस पर केनली की ब्रांडिंग की गई है। इसका मॉडल नंबर के एल जीरो सेवन ए है। ये देख लीजिए, इसका जो है लेफ़्ट साइड का जो हमारे बाटम में फिट होगा वो है, और ये राइट साइड का है। साथियों, इसको ऑनलाइन भी परचेजिंग कर सकते हैं, लेकिन उसमें जो ये गट्ठर बनाया हुआ है इसमें वो ऑनलाइन में नहीं मिल रहा था, इसलिए मैंने इसको ऑफलाइन परचेज किया। और जो ऑनलाइन मिल रहा था उसमें यहाँ पर होल था जो कि नट बोल्ट से टाइट होता, तो उसके लिए मुझे क्रैंक का जो है वो सेटअप पूरा चेंज करना पड़ता, तो इसलिए मैंने इसको परचेज किया। और इसमें इसको cycle में फिट करने के लिए इसके लिए स्पेशल टूल्स लगे, लगेंगे, जो कि मेरे पास अभी है नहीं। उसको मैं ऑनलाइन ऑर्डर कर दिया हूँ। जैसे ही वो आएगा उस हिसाब से मैं इसको फिट करूँगा अपने cycle में। तभी आज की इस वीडियो में मैं बता दूँ आपको कि इसमें किस नंबर की bearing लगी हुई है और क्या यह रिपेयरेबल है या नहीं।
तो इस बियरिंग पे केनली की ब्रांडिंग की गई है, ये देख लीजिए। और जो बियरिंग का साइज़ है वो कुछ इस तरह से लिखा गया सोलह इकतीस दस, ये देख लीजिए सोलह इकतीस दस लिखा गया है यहाँ पर, यहाँ पर देख लीजिए। और ये मुझे लगता है कि रिपेयर हो जाएगा क्योंकि यहाँ से बियरिंग निकल जाएगा। अगर बियरिंग मार्केट मिल जाता है तो लग जाएगा, ऐसी कोई बात नहीं है। अब साथियों रही बात इसकी स्पीड की कि इसको लगाने से क्या हमारे साइकिल की स्पीड बढ़ जाएगी, तो ये बिल्कुल हाँ है मेरी तरफ से, क्योंकि मैंने अपने साइकिल के हब में जो है बियरिंग लगाया है, उसका वीडियो भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और मेरी साइकिल की स्पीड काफ़ी बढ़ गई है। मैं पैडलिंग करता हूँ तो मुझे उतना ज़ोर नहीं देना पड़ता है, उतना प्रेशर नहीं लगाना पड़ता है और साइकिल जो है वो काफ़ी स्पीड में आ जाती है। तो ये सब सील्ड बियरिंग के लगाने का फ़ायदा है, इसलिए जो है मैं इसमें ये सील्ड वाला बियरिंग, ये सील्ड बियरिंग वाला बाटम ब्रैकेट लेके आया हूँ अपने साइकिल में लगाने के लिए। और इसमें डक की शिकायत तो बिल्कुल रहेगी ही नहीं और इसकी लाइफ उससे काफ़ी ज़्यादा है। साथियों इसमें जो बियरिंग लगा हुआ है वो मार्केट में मशीनरी स्टोर पर बहुत आसानी से मिल जाएगा, क्योंकि जब मैं अपने साइकिल के हमें बियरिंग लगाया था तो इस तरह की बियरिंग जो है मुझे वहाँ पे दिखाया गया था, तो इसलिए इसको लगाने में कोई दिक्कत नहीं है, ये रिप्लेस हो जाएगा। फ़िलहाल ये तो अभी नया है, नहीं तो मैं इसको रिप्लेस करके भी दिखा देता। जब ये ख़राब होगा लगाने के बाद, चलाने के बाद, तब मैं इसको रिपेयर करके भी दिखाऊंगा आपको। साथियों ये बियरिंग वाला बाटम ब्रैकेट मुझे तीन सौ रुपये में ऑफलाइन स्टोर से मिला है और इसकी प्राइस अगर आप ऑनलाइन देखोगे तो उसमें पाँच सौ से साढ़े आठ सौ रुपये तक का दिखा रहा है अमेज़न पे और फ्लिपकार्ट पे भी, दोनों पे अवेलेबल है। लेकिन उसमें है, लेकिन उसमें यहाँ पर जो है होल है, ये गट्ठर जो है वो नहीं मिल रहा था मुझे, इसलिए मैंने इसको ऑर्डर दे करके ऑफलाइन स्टोर से मंगवाया था। लेकिन इसमें इसके लिए मुझे स्पेशल जो है टूल की ज़रूरत पड़ेगी, वो ऑफलाइन स्टोर पे अभी अवेलेबल नहीं था, इसलिए जो है मैं इसको आज फिटअप नहीं करूँगा। जैसे ही मुझे ये टूल्स मिल जाएगा मैं इसको अपने साइकिल में लगा कर दिखाऊंगा आपको कि ये कितनी आसानी से फिट होगा कि नहीं। तो अगली वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। साथियों अगली वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बने बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि मैं जैसे ही अपनी अगली वीडियो को इसमें डालूंगा आप उसको देख पाएंगे।
तो मुझे उम्मीद है आपको आज की यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और साथ ही हमें सपोर्ट भी करते रहिए। अगर आप इससे जुड़ी कुछ जानकारी लेना चाहते हैं, कुछ सवाल पूछना चाहते हैं तो हमें कमेंट में ज़रूर लिखिए, मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। तो बहुत जल्द मैं लेकर आऊँगा अपनी अगली वीडियो। तब तक के लिए नमस्कार साथियों, आपका दिन शुभ हो।
सब्सक्राइब कीजिए हर मुश्किल को आसान बना देने वाला अब तक का सबसे भरोसेमंद चैनल VIJAY TECH IDEAS को, और अपनी मनपसंद जानकारी के लिए बेल बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि आप किसी भी अपडेट से वंचित न रह पाएं।